तो गाइस इन्फिनिक्स की ओर से बहुत ही कमाल का फोन लॉन्च किया गया है जो कि है Infinix Hot 11s। इस फोन को मैंने पर्सनल फोन की तरह 10 दिन तक यहाँ पर यूज किया है और मेरा एक्सपीरियंस इस फोन के साथ कैसा रहा है ये बताने वाला हूं आपको मैं आज इस video में। मेरा नाम है Kailash पालीवाल, आप देख रहे हैं यूट्यूब पे MK Technical Youtube Channel. तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो चलिए गाइस सबसे पहले बात करते हैं इसके display साइज की। तो आपको इसके अंदर मिलता है 6.78 इंच का फुल एचडी प्लस display. साथ ही साथ इन्फिनिक्स ने यहाँ पर इंप्रूवमेंट किया है, वो है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। आपको बता दूं जब आप यहाँ पर फोन यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत ही ज्यादा स्मूथ फील होने वाला है फोन, और साथ ही साथ बिग display है, फुल एचडी प्लस display है, तो आपका जो यहाँ पर मूवी एक्सपीरियंस है या फिर आप video देखते हैं तो वो भी यहाँ पर बहुत ही अच्छा होने वाला है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर यहाँ पर बात करें तो वो है इसके स्पीकर की साउंड क्वालिटी। तो गाइस साउंड क्वालिटी को यहाँ पर टेस्ट करता है क्या? हाँ भाई करनी पड़ेगी, क्योंकि इन्फिनिक्स ने इस फोन के अंदर आपको ड्यूअल स्पीकर दिया है। अब एक चीज यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ड्यूअल यहाँ पर स्पीकर मिला है तो डेफिनेटली आपका जो साउंड है वो यहाँ पर बहुत ही अच्छा आने वाला है। साथ ही साथ अगर आप गाने सुनते हो, एमपी थ्री सुनते हो या फिर video देखते हो या फिर आप मूवी देखते हो तो आपको यहाँ पर ड्यूअल सराउंडिंग साउंड मिलने वाला है, जो कि बहुत ही अच्छा होता है और आपके मूवी एक्सपीरियंस को यहाँ पर बहुत ही अच्छा बनाता है। तो चलिए गाइस नेक्स्ट पॉइंट की अगर यहाँ पर बात करते हैं तो वो है इसका कैमरा। बाकी कैमरे की हम यहाँ पर बात नहीं करने वाले, सिर्फ प्राइमरी कैमरा जो दिया गया है उसकी बात करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि इस फोन के अंदर आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, जो कि यहाँ पर बहुत ही अच्छा काम करता है। इसके फोटो बहुत ही अच्छे आते हैं। पर्सनली कहूं तो मैंने इन्फिनिक्स के बहुत सारे फोन के यहाँ पर review किए, लेकिन ऐसा कैमरा फोन यहाँ पर आपको पहली बार मिलने वाला है। बहुत ही अच्छा कैमरा यहाँ पे परफॉर्मेंस देता है, साथ ही साथ जो फोटो क्लैरिटी है बहुत ही अच्छी आती है। साथ ही साथ इस कैमरा के अंदर आपको 1.6 इंच का एपर्चर यहाँ पर मिलता है, यहाँ पर जो कि यहाँ पर यूज होता है आपके नाइट फोटोग्राफी के लिए। नाइट फोटोग्राफी में भी बहुत ही अच्छा काम यहाँ पर करता है। बात करें यहाँ पे फ्रंट सेल्फी कैमरे की तो 8 मेगापिक्सल का यहाँ पर कैमरा दिया गया विथ एलईडी फ्लैश लाइट। तो नॉर्मल यहाँ पर डे टू डे लाइफ के लिए यहाँ पर ये कैमरा अच्छा काम करेगा, लेकिन शायद थोड़ा सा इंप्रूव किया होता तो और भी अच्छा होता। नेक्स्ट हाईलाइटेड फीचर की यहां पर बात करें तो वो है इसका चार्जर। यहां पर आपको 18 वॉट का चार्जर मिलता है, जो कि पर्सनली फैंटास्टिक काम करता है। इस फोन को चार्ज होने के लिए यहां पर लगते हैं करीबन 1.5 से 2 घंटे। और आपको बता दूं इस फोन के अंदर आपको 5000 एम एच की बिग बैटरी मिलती है। और आपको बता दूं कि आप इस फोन को अगर day to day normal use कर रहे हैं तो 2 दिन तक आराम से आपको चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। लेकिन आप थोड़ा सा हैवी यूज करते हैं तो डेफिनेटली एक पूरा दिन आपका इस फोन के साथ चला जाएगा और बहुत ही अच्छा यहां पर बैटरी बैकअप और चार्जिंग यहां पर काम करती है।
चलेगा गाइस, नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन की। तो डिजाइन की यहाँ पर बात करें तो इन्फिनिक्स अपने फोन में हमेशा एक ग्लास्टिक बॉडी यहाँ पर देता है, जो कि आपके फोन को प्रीमियम लुक बनाती है, प्रीमियम लुक दे देती है। और साथ ही साथ आपको बता दूं इसके अंदर 50 मेगापिक्सल कैमरा होने के बावजूद भी इसका जो कैमरा बम्प है वो ना के बराबर है। और फोन यहाँ पर यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा स्लिम दिया गया है, आप सिंगल हैंड में भी आप आराम से इसको यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ बिल्ड क्वालिटी का यहाँ पे बात करें तो फोन की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी यहाँ पर दी गई है। चलिए गाइस यहाँ पर बात करते हैं अब यहाँ पे प्रोसेसिंग और स्पीड की और डे टू डे लाइफ में ये फोन कैसे परफॉर्मेंस करता है। तो आपको बता दूं चार जीबी की रैम मिलती है, हेलियो का जी एटी एट प्रोसेसर यहाँ पर मिलता है। एक चीज आपको बता देता हूं कि इंडिया में दूसरा ऐसा फोन यहाँ पर लॉन्च किया गया है जो कि हेलियो का जी एटी एट प्रोसेसर के साथ यहाँ पर आपको मिलता है। डे टू डे लाइफ में मैंने इसको पर्सनली यूज किया है, सारे ऐप यहाँ पर बहुत ही स्मूथली चलेंगे, यहाँ पर कोई भी लैग आपको फील नहीं होने वाला है। डेफिनेटली अगर आप गेमिंग के लिए भी सोच रहे हो तो इस फोन के साथ आप यहाँ पे जा सकते हो, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है, नॉर्मल गेमिंग आप यहाँ पे करते हैं तो बहुत ही अच्छा यहाँ पर काम करेगा, लेकिन कंटिन्यूसली हेवी गेमिंग आप करते हैं तो शायद आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, थोड़ा सा लैग आपको यहाँ पर नजर आता है, लेकिन उतना भी नहीं। तो अगर आपका बजट दस हजार के आसपास है तो डेफिनेटली आप इस फोन के साथ जा सकते हैं। तो चलेगा आज एक बोनस पॉइंट की यहाँ पे बात करते हैं जो कि है इसकी प्राइस सेगमेंट। तो प्राइस यहाँ पर जो ली गई है वो है करीबन ग्यारह हजार रुपए के प्राइस सेगमेंट में आपको ये एक्सक्लूसिव फ्लिपकार्ट के ऊपर मिलने वाला है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लेकिन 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 रुकिए यार, ये फोन आपको दस हजार रुपए के कम प्राइस सेगमेंट में भी मिल सकता है। कैसे है तो आपको बता दूं, फ्लिपकार्ट के ओर पर आने वाला है यहाँ पर बिग बिलियन डे सेल, जहां पर आपको टेन परसेंट तक का यहाँ पर डिस्काउंट मिलने वाला है इस फोन के ऊपर मिल सकता है आपके क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के ऊपर। तो guys big billion day sale का वेट कीजिए। अगर आप इस फोन को खरीदना चाहते हैं तो जिस दिन बिग बिलियन डे सेल हो उसी दिन जाइए, इसको खरीद लीजिए और आपको ये जो फोन है वो दस हजार रुपए से भी कम प्राइस में मिल जाएगा। इतनी सारी खूबियां इस फोन के अंदर आपको मिलती है तो डेफिनेटली कुछ तो डिसएडवांटेज यहाँ पर मिलने वाला है। तो मुझे इस फोन में यहाँ पर क्या डिसएडवांटेज लगा है तो सबसे पहला है वो है इसके बाकी सारे सेकेंडरी कैमरा। तो मुझे उन कैमरा का इतना यूजफुल नहीं लगा, लेकिन इन्फिनिक्स ने यहाँ पे जो इंप्रूवमेंट किया वो 50 मेगापिक्सल का कैमरा और वो यहाँ पर बहुत ही अच्छा काम करता है। साथ ही साथ आपको बता दूं कि यहाँ पर डिस्प्ले के अंदर थोड़ा सा कैच है, अगर यहाँ पर अमेजोन या फिर आप यहाँ पर नेटफ्लिक्स वगैरह देखते हैं तो आप अपने वीडियोस को फुल एचडी में नहीं देख पाओगे, क्योंकि इसके अंदर एल वन का सपोर्ट आपको नहीं मिलने वाला है। हाँ, लेकिन आप इस फोन के अंदर कुछ वीडियोस डालते हो या फिर आप यूट्यूब पे भी वीडियो देखते हो तो डेफिनेटली फुल एचडी प्लस यहाँ पर यह सपोर्ट करेगा।
तो गाइज मेरा पर्सनल ओपिनियन की यहाँ पे बात करें, मेरे फाइनल वर्ड की अगर यहाँ पे बात करें तो इस फोन को मैंने पर्सनली 10 दिन यूज किया गया है। सच में बताऊं तो मुझे इसका जो डिस्प्ले है वो यहाँ पर बहुत ही प्यारा लगा है। 6.8 इंच का यहाँ पर आपको एक बड़ा सा डिस्प्ले मिलता है जो कि आपके वीडियोग्राफी या फिर जो वीडियो आप यहाँ पे देखते हैं उसको बहुत ही प्यारा बनाता है। एक बड़ा डिस्प्ले मिलने की वजह से साथ ही साथ 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है जो कि और स्मूथनेस आता है आपके फोन के अंदर। सेकंड यहाँ पे बात करें तो इसका 18 वॉट का फास्ट चार्जिंग बहुत ही अच्छा काम करता है। 50 मेगापिक्सल का कैमरा भी यहाँ पर बहुत ही अच्छा काम करता है। ओवरऑल सारे फीचर्स जो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं वो सारे अच्छी तरह से काम करते हैं और एक इतना कम प्राइस दस हजार रुपए के अंदर इतने अच्छे फीचर्स आपको मिलते हैं तो डेफिनेटली आपको आंख बंद करके इस फोन को ले लेना चाहिए। लिंक कहाँ मिलेगी तो लिंक मिलेगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, फटाफट से जाइए और इसको यहाँ पर आप खरीद सकते हैं। तो चलेगा गाइस, आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो आपको क्या करना है, आपको करना है हमारा चैनल सब्सक्राइब और बेल का आइकॉन भी यहाँ पर क्लिक कर लेना और साथ ही साथ गाइस यार एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक से यहाँ पर एक हमारे लिए मोटिवेशन होता है, हम इस तरह के वीडियोस बना के लेके आएंगे आपके लिए। तो गाइस एक लाइक तो यहाँ पर बनता है। तब तक के लिए मिलते हैं इसी तरह के इस नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत।